हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे डीएलएड रिजल्ट की, इसके बाद बात करेंगे UPTET के नए विज्ञापन की और उसके बाद फाइनली बात करेंगे नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक और ज़रूरी सूचना, समय आ गया है दोस्तों टीजीटी पीजीटी की बेहतरीन तैयारी करने के लिए और Exampur लेकर आ गया है टीजीटी पीजीटी के लिए एक बहुत ही बेहतरीन कोर्स। यहाँ पर SST, political science, math, commerce, Sanskrit, Hindi, English, sociology और साइंस जैसे सब्जेक्ट शामिल हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है Exampur ऐप का, क्लिक करिए, ऐप को इंस्टॉल करिए और टीचिंग वाले सेक्शन में आपको टीजीटी पीजीटी के कोर्स देखने को मिल जाएंगे। अभी दोस्तों एक बड़ा डिस्काउंट चल रहा है, यदि आप कूपन कोड हमारा यूज करते हैं स्टडी फाइव जीरो यानी स्टडी फिफ्टी, तो आपको पचास परसेंट का छूट मिलेगा। चार हज़ार का कोर्स आपको दो हज़ार रुपये में ही मिल जाएगा। एक बार चेकआउट करिए, बहुत सारे फ्री कोर्सेज भी वहाँ पर अवेलेबल हैं।
तो दोस्तों देख सकते हैं डीएलएड 2021 के प्रथम सेमेस्टर का रिज़ल्ट आ चुका है और जो रिज़ल्ट है वो काफ़ी ख़राब आया है। लगातार डीएलएड के रिज़ल्ट इसी प्रकार से आ रहे हैं। डीएलएड की सेमेस्टर परीक्षा में आधे से अधिक फेल हो गए हैं। परीक्षा नियामक प्राधिकारी यानी पीएनपी ने जारी कर दिया है विभिन्न सत्रों का रिजल्ट और डीएलएड प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा में आधे से अधिक फेल हो गए हैं। महज 39.97 यानी लगभग 40% रिजल्ट ही बना है। इतने ही अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए हैं, बासठ फीसदी अभ्यर्थी फेल हो गए हैं। वहीं पर डीएलएड 2018 द्वितीय सेमेस्टर का भी रिजल्ट जारी हुआ है और डीएलएड 2017 चतुर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट, इसके अलावा 2019 थर्ड सेमेस्टर और ये सारे जो रिजल्ट्स हैं वो जारी कर दिए गए हैं। कुछ समय पहले मैंने आपको अपडेट दिया था कि इस समय पीएनपी में डीएलएड रिजल्ट पर काम चल रहा है और इसके बाद फिर UPTET 2022 की तैयारियां शुरू होंगी। तो डीएलएड रिजल्ट आ गया है, अब अगला जो टारगेट है पीएनपी का वो है UPTET 2022। ये क्लियर हो गया है कि अभी कोई नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं आ रही है, एक और UPTET कराए जाने की तैयारी चल रही है। अगले माह सितंबर में पीएनपी प्रस्ताव भेजेगा शासन के पास अगला UPTET कराने का और इसी साल के अंत तक एक नया UPTET देखने को मिलने वाला है। तो जिन भी छात्रों का अभी तक UPTET क्लियर नहीं था वो लोग तैयारी करें, अपना UPTET क्लियर करें और जिनका पहले से पास भी है वो भी आवेदन कर सकते हैं, अपने नंबर को बढ़ा सकते हैं यदि कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आगे आने वाले समय में नई शिक्षा नीति के तहत UPTET के भी नंबर फाइनल मेरिट में जोड़े जा सकते हैं। हालांकि अभी तक इस पर कोई भी स्पष्ट जानकारी नहीं है। बात करें नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में तो आपको पता ही है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर कोई भी कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है। इसी वजह से अभ्यर्थियों ने तिरंगा यात्रा निकाला है। संतानवे हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की अभ्यर्थियों ने मांग की है। रजत सिंह डीएलएड छात्र नेता, आप इनको जानते ही होंगे, इन्होंने
तिरंगा यात्रा के माध्यम से अपनी बात को सरकार तक पहुंचाने की कोशिश की है। और देख सकते हैं आज 12 अगस्त तिरंगा यात्रा का राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा परिचर्चा जोरों पर है। बस आप सब बेरोजगार प्रशिक्षित तिरंगा यात्रा अभियान को सफल बनाने के लिए प्रार्थना करें और साथ दें। काफ़ी लोगों का साथ भी मिला है और आज ये यात्रा निकलेगी। तो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर अभी इंतज़ार करना पड़ेगा, अभी कुछ भी तैयारियां इसको लेकर नहीं हो रही हैं। हालांकि आपको अपनी मांग को लगातार उठाते रहना है ताकि ये मुद्दा चर्चा में रहे और सरकार इस पर विचार विमर्श करे। ये थी दोस्तों आज की वीडियो में तीन महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.